तो अभी हम यहां पे आपको जूनियर से बात करवाई जूनियर स्कूल के बच्चे बैठे हुए थे बहुत खुश थे अपनी ड्रॉइंग में लगे पड़े हैं उनको किसी का डर नहीं है आए हैं शेट मिली हैं लगे पड़े हैं अपने थौट्स एंड फिलिंग्स को एक् को कागस पे उतारना उस इसको एक्स्प्रेस करना ड्रॉइंग यह चीज बखू भी करती है क्योंकि आर्ट एक ऐसी चीज है जो अकसर इंडियन पेरेंट्स दौरा कहते हैं ना सपोर्ट नहीं की जाती कि ठीक है आर्ट एज़ भूल जाते हैं कि हर बच्चे में एक कला भी होती है हम जो हेंड्राइटिंग लिखते हैं हर कोई उसको अलग तरीके से लिखता तो वो भी एक कला है तो कला सही तो शिरुवात हुई है कैडमिक्स की यह कहना गलत नहीं होगा आज बच्चे यह बेसिकली सीने सेक्षेन है जो अबब नाइन्थ क्लास के बच्चे है आज वो यहां बखुबी ड्रोइंग कर रहे हैं बहुत सुंदर सुंदर बहुत सुंदर मतलब अगर मैं किसी एक की भी तारिफ नहीं कर सकता अगर मैं एक से दूसरे पर जाता हूँ तो हर किसी का लेवल अप बहुत इंक्रीज होता जाता है और यहां पे एक सरकल में मैं बन गया हूँ, एक circle के बीच में हूँ, लेकिन गर्मी बच्चों के परियासों को रोक नहीं सकती, जो ये NGO है, इसके परियासों को रोक नहीं सकती, और इन्होंने जो अपना event है, वो successful करके दिखाया, successful हो रहा है, और गर्मी बहुत है, थोड़ा मेरा भी थोड़ा गला सुक चलिए, टाइम ना वेस्ट करते हुए, थोड़ी बच्चों से आपकी बात करवाते हैं, और दिखाते हैं कि बच्चों के जो प्रयास है, बच्चे लगे पड़े हैं, social media and all, जो topics में आपको बता देता हूँ, topics मिले हैं, basically pollution पे मिला है, technology and you पे मिला है, women safety पे मिला है, खीक ह तो आठ के माद्यम से कही ना कहीं, बच्चे कनवे कर रहे हैं चीजे, society को बताने की कोशिश कर रही हैं, कि हम कैसे अपनी society हैं बदलाव ला सकते हैं, चलिए कुछ बच्चों से आपकी बात करवाते हैं, जैसे मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पे एक बच्ची है, क्या नाम तो बता सकते हूँ कि आपने क्या बनाए, मैं देख सकता हूँ कि आपने एक फिमेल बनाई है, और वो रही है, उसकी मुझे पट्टी बंदी हुई है, और आप इससे क्या बताना चाहते हैं, society को, कि हम मतलब जो गर्ल्स है ना, उसको मतलब सेफ करो, और मतलब जो आजकल ह हुआ है कि चो मार देते पैदा हूने से, तो इसलिए ना क्या है, जो लोग ऐसे विचार धारा रखते हैं कि लड़कियां हो गई, तो कही ना कही बोजो गई, ऐसे विचार धारा बनी होई ऐसां लोगों की, तो तो क्या civilization को,plan channel जो यह आंठ्तरल कर रही है, बहुत अच्छी सोच है और अभी से से अगर ये सोच है तो भारत का भविश्य सच में बहुत उजवल है मैं हर जगा यही चीज़ कहता हूं कि भारत के युवा में ताकत है भारत की तस्वीर को बदलने की आपने ये सोचल मीडिया पर बनाया है क्या नाम है आपका कॉंचे स्कूल के हो जोशल मीडिया यूज करते हैं नहीं करते हैं नाइंथ में बच्चे आके शोशल मीडिया पर बहुत यूज करते हैं और जो बच्चे होते हैं जो हम पारक में जाके गेम्स खेलते हैं उनसे हमारी है बच्चे आप उन बच्चे को का मेंसेज देना चाहते हैं दिन बर सोशल मीडिया पर लगे रहते हैं दिन बर यूट्यूब फेस्बुक इंसेग्राम या फिर वो टिक टॉक और उस पर वीडियो बनाते रहते हैं अगर आप सब यह सब यूज करेंगे तो उससे आपकी एड् अधर और आप पिप्मार है एक जोश मार्ती 또 मैं आप से पूछू जैसे आपने ड्रग इंपक्त का बनाई रही है काफी सारे जो टीनेजर जो स्कूल में स्टूनेंट से इसका शेकार हैं तो कैसे भारस से हम इस चीज को दूर कर सकते हैं अगर मैं आपकी राय जानना चाहूं तो बेसिकली कुछ ड्रक्स की चीज़ें उनको बैन करना चाहिए मतलब टैक्सर्ख थाही लेवल कर भड़ा देना चाहिए और खंसे कम अड़ल्ट इसकू जो होते हैं उनको लिए मतलब इस्मोगिंग छोटे इसके बिच्चे होते हैं जो इसमोगिंग और कई अल्कॉम। जैसे दे रहा हैं यापर और बात कनवे करने कोशिश कर रहा है तो आप फर्क नहीं पड़ता आप इंडिया में कहां से इस चीज को देख रहे हैं किसके पेरेंट हैं कौन से स्कूल में पढ़ते हैं बच्चों से अज मैसेज सुन रहे हैं सोशल मीडिया पर कि सोशल मीडिया ठीक ह यूज करो अच्छी चीज है बट कही ना कही बहुत बुरी चीज भी है बच्चे ने बताया है कि ड्रग एडिक्ट हो रहे है मैंने काफी सारे स्कूल में देखा है बात करी है हजारों बच्चों से बात करी है कि बच्चे गलत संगत में पढ़ जाते हैं अपने तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि बेटिया ही आजकल देश को आगे बढ़ाने में लगी पड़ी है कुछ बच्चों से एक दूसे और बात करवात कि क्या नाम है आपका हीना हीना कौंसे स्कूल में हो जोश्य मारती स्कूल से हाथ खड़े करी है और कितने लोग सर्वोदे करने विध्याले से हैं ओके कोई पब्लिक स्कूल से बैठा है यहां पर प्राइबट स्कूल से ओके ठीक है हाँ जोश्य मारती से क्या बनाया आपने इंपेक्ट ऑफ ड्रग्स तो यह ड्रग्स पर इतना फोकस क्यों कर रहे हुए आप अर्म कろ लोगे ना मतलब इसे शौक के लिए यूज करते हैं रहे अपने देखा है इनको किसी को देखा है एक स्कूल में तो नहीं देखा अब के बहर वहाँ यहां सब्सक्राइब क्या मैसेज देना चाहते हैं यहां मतलब वो जए ड्रुक्स लेलेते हैं बहूदा बहुत लए चारव अरवा किमने के विचांच in ongen applySwab दहीं लिए फ़ान नेते हमारी यह मतला हमारी में क्या होता है कि टो हमारे यह जो दुछ फोल होती है यह अम उसे कुछ भी बंद कर नें अधे ऑध लudka में ड्रक फोलु कर पन सकते है किनामें किया अपका आपने परास्मेंट लिखा है अपने अबोशन लिखा है रेप लिखा है लेट लेट बी लेट बीड़ बॉण तो बेसिकली सोसाइटी को क्या मेंसेज दिना चाहते हैं आप आर्ट क्रियेटिविटी से कि आजकल सारी लड़क invert को इन्सानों की तरह नहीं करा जा रहा हुंपूरत मैं से कहसे बाद में टो कि मैंने नोरड कीना जोओड दे जितनी भी girl child जहां बैठी हुई हैं, जितनी भी लड़कियां बैठी हुई हैं, मैं आपके मुझे सुनना चाहता हूँ कि हाँ या नामे जवाब देना और इतना तेज देना कि सेक्टर बारा आरके पुरम पुरा हिल जाए, ठीक है, मैं दिखाना चाहता हूँ कि लड़कियो की तस्विर को बदल सकती है, हा या ना, मुझे आवास नहीं आई, हा या ना, तो बस यहां मैं था, विमन सेक्योरिटी पे बच्चों ने ड्राइंग बनाई, टेक्नोलोजी पे ड्राइंग बनाई, और तरह तरह के टॉपिक्स थे यहां पे, यह सीने सेक्शन ने मैं की तोड़ा सा मुश्केल है, क्योंकि समय की भी थोड़ी कमी है हमारे पास, लेकिन बच्चों से बात करके मजा आया, सब लोग दिखे हैं कैमरा पे, आप सब को और लोग दिखेंगे, बच्चों के पेरेंट्स हैं यहां पे, कुछ पेरेंट्स से भी आपकी बात करांगी, क्यूं इस drawing competition भेजा society को कैसा message दे रहे हैं बच्चे और आप जितने भी बड़े हैं जितने भी बड़े हैं आपको थोड़ा सीखने की जरूरत है बच्चे इतना खुबसूरत message दे रहे हैं अगर ये कह रहे हैं कि गंदगी मत फैलाओ जब इनको पता है इतनी छोटी सी उमर में तो आप लोग गंदगी क्यों फैलाते हैं दूसरा इनको पता है कि women security को करो कि लड़किया ही देश का भविश्य हैं तो लड़कियों को मारो मत क्योंकि बच्चिया ही बना रही हैं पढ़ रही हैं लेकिन मुझे honestly बताओं यहां आकर बहुत अच्छा लगा बच्चों के बीच मा के मेरी भी कहिना कहीं यादे ताजा हो गई धन्यवाद